करेंगे UP BEd Direct Admission 2021 के संदर्भ में, यानी आपको कितनी रैंक है इससे कोई लेना देना नहीं, आपकी बस रैंक हो, आपने परीक्षा दी हो तो आप सीधा एडमिशन ले सकते हैं बीएड की सीट पर। उसके लिए दिशा निर्देश जारी कर दिए गए हैं। तो यानी बिना counselling कह सकते हैं कि बिना counselling के आप सीधा एडमिशन ले लीजिए। तो आइए उस दिशा निर्देश को समझते हैं कि आप कब से ले पाएंगे इन सब चीज़ों में एडमिशन। देखिए, हम आ गए हैं यहाँ पर Official website लखनऊ विश्वविद्यालय की, और इस Official website पर आप देख रहे होंगे कि यहाँ शेड्यूल और बाकी चीज़ें सब जारी कर दी गई हैं। एक एक चीज़ को आप समझिए आसानी से, जिससे आपका कन्फ्यूजन ना हो और आपको और वीडियो देखने ना पड़े। देखिए, यहाँ पर पहली गाइडलाइन दी गई है कि सभी तरीके की counselling के बारे में। आप यहाँ counselling का पूरा प्रोसीजर पढ़ सकते हैं, नहीं समझ में आया तो हमारा वीडियो है, डिस्क्रिप्शन लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से भी देख सकते हैं। ये यहाँ पर शेड्यूल जारी किया गया है कि कब किस दिन कितने लोगों को जाना है। उसके बाद आ जाइए, जनरल इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं कि क्या-क्या आपको वहाँ पर करना है। फिर उसके बाद पहली counselling, पहले राउंड की counselling के लिए यहाँ पर दिशा निर्देश आपको प्रोवाइड कराए गए हैं। तो जब पहले राउंड की counselling समाप्त हो जाएगी, फिर पूल counselling होगी, यानी सेकंड राउंड की counselling होगी। फिर उसके बाद जब इन दोनों counselling में आपको एडमिशन नहीं मिलेगा, या आपने दोनों counselling छोड़ दी, या आपकी यहाँ तक रैंक पहुँची ही नहीं, तब उसके बाद आपके लिए आता है यहाँ पर तीसरा Direct Admission। आप सीधा डायरेक्ट कॉलेज जाइए और वहाँ पर फीस सबमिट करिए और एडमिशन ले लीजिए। क्लियर हो गया। फिर भी अगर आप वंचित रह गए और आपको एडमिशन नहीं मिला और आप चाह रहे हैं कि हम एडमिशन ले लें, आपके अगल-बगल कहीं अगर माइनॉरिटी का इंस्टीट्यूट है तो वहाँ जाके सीधा एडमिशन ले लीजिए। यानी ये आपका फेज़ फोर होगा, यानी राउंड फोर होगा, राउंड फोर्थ counselling होगी, उसमें आप माइनॉरिटी में जाकर ले लेंगे। जब आपको पहली, दूसरी और तीसरी तीनों counselling में सीट ना मिले या तीनों आप counselling छोड़ दें, उसी के बाद आप जा सकते हैं। अब आइए एक एक गाइडलाइन को पढ़ते हैं और डाउनलोड करते हैं। उसके बाद फीस और बाकी ड्यूरेशंस यहाँ पर आपको प्रोवाइड कराई गई हैं। देखिए, सबसे पहले शेड्यूल समझ लीजिए। शेड्यूल आपको यहाँ पर दिया गया है, स्टेट रैंक वाइज आपको यहाँ बुलाया गया, डेट दी गई है कि कब से कब तक बुलाना है आपको, कब से कब तक क्या खेल यहाँ पर है। तो यहाँ देखिए एक से पचहत्तर हज़ार तक बुलाया गया। स्टेट रैंक की बात करें, कैटेगरी रैंक की नहीं। फिर यहाँ पचहत्तर हज़ार एक से लेके दो लाख तक, फिर दो लाख से ऊपर, फिर तीन लाख पचास हज़ार से, और फिर उसके बाद पूल और फिर Direct Admission। देख लीजिए यहाँ पर भी आपको यहाँ पर मेंशन कर दिया गया है किस डेट में रजिस्ट्रेशन होगा, किस चॉइस फिलिंग कब होगी, चॉइस फिलिंग के अलॉटमेंट कब होगा और आगे का कंफर्मेशन फीस पेमेंट कब होगा, ये पूरी डिटेल इसमें दी गई है। हमने आपको लिंक भी सारे बताए हैं वहाँ पर, तो वो भी आप जाके देख सकते हैं।
यकीन मानिए, अगर आप पूरा का पूरा वीडियो देख लेते हैं तो आपके काउंसलिंग संबंधी सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे, आपको कहीं और वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। देखिए, यहाँ पर आपको स्टार्टिंग में ही नज़र आने लगा होगा कि यहाँ पर सीधा लिखा हुआ है सीधा प्रवेश राउंड तीन। देखिए ये डायरेक्ट एडमिशन, तो ये डायरेक्ट एडमिशन आप तभी लेंगे, तभी स्टार्ट होंगे जब पहले दो राउंड की काउंसलिंग समाप्त हो गई होगी। क्लियर हो गया होगा, यानी जब दो राउंड की काउंसलिंग समाप्त हो जाएगी। देखिए यहाँ पर लिखा है काउंसलिंग ये चक्र कॉलेज स्तर पर किया जाएगा, यानी यहाँ आपको विश्वविद्यालय से कोई लेना देना नहीं है, ये कॉलेज स्तर पर ही होगा। सीधा प्रवेश भाग लेने वाले कॉलेजों द्वारा अपनाई जाने वाली प्रक्रिया के लिए विस्तृत दिशा निर्देश जल्द ही लखनऊ वेबसाइट की वेबसाइट पर अपलोड कर दिए जाएंगे। वो जैसे अपलोड होंगे वो हम आपको अवगत करा देंगे। केवल वही अभ्यर्थी काउंसलिंग के इस दौर में भाग ले सकते हैं जिनके पास रैंक हो, यानी जिन्होंने परीक्षा दी हो, रैंक कुछ भी हो लेकिन उन्होंने परीक्षा दी हो बस, यानी तो उनका अलॉटमेंट यानी रैंक उनकी जरूर डिक्लेयर की गई होगी। आगे आ जाइए, निम्नलिखित अभ्यर्थी सीधे प्रवेश ले सकते हैं, लेकिन वो तभी ले सकते हैं जब अभ्यर्थी को किसी भी कॉलेज में प्रवेश नहीं दिया गया हो या उन्होंने प्रथम और पूल काउंसलिंग यानी दो राउंड की काउंसलिंग छोड़ दी हो, यानी उसमें गए ही ना हो। दो शर्तें हैं, या तो काउंसलिंग में पार्टिसिपेट ही ना किए हों या फिर वो जो है उनको सीट ही अलॉट ना की हो गई हो। तो क्लियर कट है, दोनों हो गए। प्रथम काउंसलिंग में किसी को प्रथम काउंसलिंग में किसी महाविद्यालय में प्रवेश नहीं लिया दिया गया या उन्हें पूल काउंसलिंग में प्रवेश नहीं दिया गया, जिन्हें काउंसलिंग में भाग नहीं लिया, ये इसकी शर्तें हो गई। कॉलेज लखनऊ विश्वविद्यालय की वेबसाइट से अभ्यर्थियों का विवरण सत्यापन करेगा और उन्हें सीधा प्रवेश के लिए कह देगा। उनके लिए यहाँ पर परामर्श और पंजीकृत के वैकल्पिक मोबाइल नंबरों से भेजे गए ओटीपी को दर्ज करने का करना होगा। अभ्यर्थी सत्यापन के लिए करना होगा केवल। सीधे प्रवेश प्रक्रिया में भाग लेने के लिए अभ्यर्थी काउंसलिंग शुल्क उन्हें साढ़े सात सौ रुपये जमा करना होगा और ये शुल्क जो है वो जमा होगी कॉलेज स्तर पर, तो यानी कॉलेज स्तर पर ही आपको सीधा जमा कर देना है। तो कोई दिक्कत नहीं, ये पॉइंट सारे आपके क्लियर हो गए होंगे। अब बात कर लेते हैं अल्पसंख्यक सीटों पर सीधा प्रवेश, यानी राउंड चार की। तीन में आप तभी जाएंगे, यानी डायरेक्ट एडमिशन तभी लेंगे जब पहले और दो राउंड की काउंसलिंग हो गई और उसमें आपको सीट नहीं मिली या आप काउंसलिंग कराने ही नहीं गए, तो आप सीधा कॉलेज जाइए, कॉलेज पता कर लीजिए कि ये डायरेक्ट एडमिशन दे रहा है, वहाँ चले जाइए और कॉलेज सीधा आप एडमिशन ले लीजिए। आप कौन कौन से कॉलेज होंगे उन पर भी हम चर्चा करेंगे अगले वीडियो में। तब तक के लिए आप ये वीडियो पूरा देख लीजिए। आप डायरेक्ट एडमिशन यानी सीधा अल्पसंख्यक, जिनको हम माइनॉरिटी का इंस्टीट्यूट कहते हैं, उनकी बात करते हैं। तो यहाँ सेम प्रोसीजर वही जैसा वहाँ था, माइनॉरिटी इंस्टीट्यूट आप पता करिए और वहाँ पहुँचिए और सीधे तीन राउंड की खत्म हो चुकी counselling, चौथे राउंड में आप पहुंचिए सीधा और वहाँ पर आप जाके देखिए, यहाँ पर उन्होंने सीधा मेंशन किया है, आप देख सकते हैं चीज़ों को क्लियर, यहाँ क्लियर कट में लिखा है, किसी भी प्रकार की समस्या नहीं। अल्पसंख्यक संस्थान पहले ही अपनी गैर अल्पसंख्यक सीटें, यानी जितनी जैसे उनके पास सौ सीटें हैं टोटल, अगर उनके पास सौ सीट्स हैं बीएड की, तो उसमें से वो पचास सीट्स तो counselling के थ्रू भर लेते हैं और पचास सीट्स जो बचती हैं वो अपना वो सीधा एडमिशन ले लेते हैं। आप डोनेशन दे दीजिए, एडमिशन ले लीजिए। तो ये तरीका इनका होता है, यानी नियमित counselling राउंड एक दो तीन इन्होंने लिख दिया कि तीन में भाग ले चुके हों, उन्हें सीट अलॉट ना हुई या भाग ही ना लिए हों, और तो वो इन पचास परसेंट सीटों पर सीधा ले सकते हैं। अब ये आपका टारगेट है कि वो कौन-कौन से माइनॉरिटी इंस्टीट्यूट हैं, उनके बारे में जैसे ही वेबसाइट पर लिंक आएगा या पीडीएफ आएगी हम आपको अवगत कराएंगे, क्योंकि वो जैसे दो राउंड की counselling समाप्त होगी वैसे ही दिशा निर्देश जारी होंगे। उसके लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब कर लेना होगा और आप जो है बने रहें चैनल पर। यहाँ अल्पसंख्यक संस्थान बीएड शर्तों को पूरा कर उस विश्वविद्यालय के संबद्ध है और सहमति से किसी भी अन्य प्रक्रिया से अल्पसंख्यक सीटों पर अपना प्रवेश करा सकते हैं। इस स्थिति में लखनऊ विश्वविद्यालय द्वारा आयोजित प्रवेशित छात्रों की सूची का सत्यापन नहीं किया जाएगा। अब यहाँ पर देखिए, आप देख सकते हैं अल्पसंख्यक दर्ज कर दर्जे वाले कॉलेज में नियमित सीटों पर प्रवेश counselling प्रक्रिया एक दो तीन के दौरान किया जाएगा और चार में केवल अल्पसंख्यक सीटों पर ही दाखिले मिलेंगे। केवल वही अभ्यर्थी counselling में भाग ले सकेंगे जिनके पास वैध रैंक है, यानी सेम सेम चीज़ वही हो गई। और अल्पसंख्यक कॉलेज के अल्पसंख्यक सीटों पर ही प्रवेश दिया जाएगा। जिन अभ्यर्थियों को counselling में किसी भी दौर के प्रवेश नहीं दिया गया है उन्हें सीटों पर प्रवेश के पात्र हैं, यानी वही सेम चीज़ जो Direct_Admission का था वही अल्पसंख्यक का भी यहाँ पर रहता है। शुल्क आपको जो है कॉलेज स्तर पर जमा करना है साढ़े सात सौ रुपये की। तो आप अल्पसंख्यक Direct_Admission का दोनों का समझ चुके हैं। आप रैंक कितनी भी हो अपने आसपास का इंस्टीट्यूट खोजिए और वहाँ ले लीजिए। इसके बारे में हम आपको अगले वीडियो में बताएंगे। आप कमेंट बॉक्स में करिए कि आप अपना एरिया लिख के भेजिए कि हम आगरा के पास रह रहे हैं, हम मथुरा के आसपास रह रहे हैं, हम पूर्वांचल जौनपुर में रह रहे हैं, इलाहाबाद के आसपास रह रहे हैं। तो जैसे आप लिखेंगे तो उसी एरिया के आसपास की चीज़ों को हम पहले डिस्कस कर लेंगे, एक वीडियो बनाएंगे जिससे आपको आसानी से चीज़ों को क्लियर हो जाएगा कि आपके नज़दीक ये वाला इंस्टीट्यूट पड़ेगा, आप जाके वहाँ पर एडमिशन ले सकते हैं। तो आपको कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखना होगा, अपने ज़िले का नाम लिखना होगा जिससे उस ज़िले के कॉलेज इंस्टीट्यूट के बारे में बताया जा सके। तो उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो अच्छा लग रहा होगा, यूज़फुल इन्फॉर्मेटिव होगा। और अब आगे की बात कर लेते हैं। अब यहाँ पर फीस के बारे में हम बात कर लेते हैं। तो फीस में आप यहाँ पर पाएंगे, देखिए प्रथम counselling के लिए साढ़े सात सौ रुपये देना होता है, पाँच हज़ार रुपये आपको अब अग्रिम शुल्क जमा करनी होती है, वो माइनस हो जाती है। ये तो पहले राउंड की बात यहाँ पर हो गई हमें, लेकिन हम बात यहाँ कर रहे हैं Direct_Admission के टर्म्स में। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो ये पहले राउंड की counselling की बात यहाँ पर हो गई और ये शुल्क जमा करनी है। अब इसी तरीके से हम नीचे की तरफ आते हैं। देखिए यहाँ पर भी बताया गया कि ये पूल राउंड यानी सेकंड राउंड की counselling है, यहाँ भी सेम प्रोसीजर रहेगा, बस यहाँ पाँच हज़ार की जगह पर आपको इक्यावन हज़ार दो सौ पचास रुपये आपको जमा करना पड़ेगा।
अब आ जाइए जो हम इस वीडियो में बात कर रहे हैं, सीधा प्रवेश चक्र तीन यानी डायरेक्ट एडमिशन के टर्म्स में। तो देखिए ये डायरेक्ट एडमिशन आपके टर्म्स में है। यहाँ पर काउंसलिंग शुल्क आपको साढ़े सात सौ रुपये देनी पड़ेगी और ये नॉन रिफंडेबल होगी। बाकी प्रवेश शुल्क यानी जो एडमिशन सीधे प्रवेश प्रक्रिया में प्रवेश शुल्क भुगतान कॉलेज में करना होगा, यानी आपको जो कॉलेज में एडमिशन देना है लेना है सीधा आप जाइए वहीं पर फीस जमा करिए, बाकी चीज़ें आपको नहीं करना। ये आपको पोर्टल पर जाकर यहाँ रजिस्ट्रेशन करना होगा, वहाँ पर आपको साढ़े सात सौ रुपये देना पड़ेगा। उसके बाद आप सीधा प्रवेश कॉलेज चले जाइए, उस कॉलेज में जाके एडमिशन ले लीजिए। सेम प्रोसीजर माइनॉरिटी के लिए है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर ये चीज़ माइनॉरिटी के लिए भी सेम प्रोसीजर है, कोई अंतर नहीं। देखिए यहाँ पर भी लिखा सीधे प्रवेश प्रक्रिया में प्रवेश शुल्क जम का भुगतान कॉलेज में करना होगा, लेकिन बाकी थोड़ा सा आपको काउंसलिंग के टाइम में करना होता था, लेकिन इन दोनों प्रक्रियाओं में आपको सीधा वहीं यानी काउंसलिंग के प्रत्येक चक्र में के लिए अलग काउंसलिंग शुल्क का भुगतान करना होगा। जितनी बार आप पार्टिसिपेट करते हैं साढ़े सात सौ रुपये आपको हर बार देने होते हैं। तो उम्मीद करते हैं ये जो वीडियो आपने देखा होगा इसमें आपको सारी जानकारी मिल गई होगी, बिना किसी डाउट के आप समझ गए होंगे कि अब हम डायरेक्ट एडमिशन कैसे ले सकते हैं। और इंस्टीट्यूट की बात रही कौन-कौन से, तो उसके लिए आपको जिला आप लिखिए, उस ज़िले को जब हम लिखेंगे वीडियो एक दो दिन मूव करेगा, फिर उसके बाद हम तब तक पूरा डाटा कलेक्ट कर लेंगे, फिर हम आपको वीडियो के माध्यम से फिर से अवगत कराएंगे कि ये इंस्टीट्यूट आपके नज़र नज़दीक है, ये इंस्टीट्यूट आपके नज़दीक है। इस प्रकार आप जाके वहाँ पर देख सकते हैं। तो धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।